यहां पे मैं आपको एक इंपार्टन अपडेट देने जा रहा हूं जेके SSB की तरफ से रिवाइजर डेन फाइनल आंसर के आई है फार्दी पोल्स्ट आफ नाइवित आसिल्दार आप जानते ही होंगे कि कंडिडेट इस ने 28 अपरेल 2018 को एक्जामस दिये थे उसके बाद इ इस ने भी कहा है जेके SSB को आप जानते ही होंगे कि go ahead for final selection ठीक है उन्होंने जेके SSB को कहा है कि आप आगे जाईए फर्दर जो आपको करना है ठीक है चाहिए short list आएगा selection list आएगा जो भी आएगा उन्होंने कहा है court ने order दिया है जेके SSB को कि आप फर्दर जो process है वो continue की जीजिए तो अब जेके SSB की तरफ से revised and final answer की आई है आप जानते ही होंगे जो इसकी notification number है one of 2015 जो dated है seven for 2015 तो इन्होंने कहा है के nearly 112 unique representation हमें receive हुई है ठीक है regarding तो उसके बाद इन्होंने जो changing की है answers में वो यहां पर मैं आपको show कर रहा हूं इन्होंने कहा है कि set A में, set B में, set C में and set D में आप जानते ही होंगे जिस दिन आपने exam दिया होगा आपके पास जो booklet वगेरा था आप जानते होंगे कि आपका कौन सा booklet था आपके पास जो booklet है उसके front page पे ठीक है, उपर के set A था, set B था या set D था तो इन्होंने कहा है कि set A में question number 8, set B में question number 17, set C में question number 8 and set D में question number 2 इन्होंने कहा है कि previous answer हमने B था था, B था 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 बट अब revised answer D पार्ट रहेगा तो next इन्होंने कहा है कि set A में question number 13, set B में question number 19, set C में question number 6, set D में question number 19 तो इन्होंने कहा है कि previous answer हमने इसका भी declare किया था, in questions का B part, बट अब revised answer की में, जो right answer इन्होंने दिया है, वो है A part और साथ ही में इन्होंने कहा है कि जो, ठीक है, final result आएगा, short list जो इसके बाद आएगा, ठीक है, वो according to revised answer की आएगा तो जो ये answer की मैं आपको show कर रहा हूँ, जो इन्होंने अभी निकाली है, इन्होंने कहा है कि इसी answer की के तहत, short list आप आने वाला है